वीडियो जो है वैं वीडियो जो है वह रेस्पी वाली तो वीडियो को लास तक जरूर देखना क्योंकि आपके लिए हेल्पफुल वीडियो है तो आज में बनाने ौली हूं लोकी के कॉप्ते जो की आप देख सकते हो कितने मुलाइम और सॉफ्ट वने हूएं कि अगर तो हम ग्रेवी में डालते हैं तो वह तोट जाते हैं तो आप देख सकते हो यह कितने मुलाई मैं मतलब कितने सॉफ्ट बने हूँ इसके लिए आपने ले लेनी है एक लोकी जो कि मैंने दोके ले ली ती और इसको अच्छे से आपने इसका छिलका निकाल देना है और वीडिय कि आपको कौन सी मेरी वीडियो देखना अच्छी लगती है तो कमेंट में जुरूर बताया करो तो अब इसका छिलका जो हम निकाल लेंगे जैसे आप देख सकते हो कई बार क्यों होता ना अंदर से पकी हुई होती है तो बोनी लेनी आपने मतलब जो छोटी-छोटी होती है वह अच्छे रहती है तो कोशिश करना वही वाली लोकी हो तो यह अच्छे से मैंने चील लिये और इसमें भी आपने ध्यान रखना कि थोड़े से अंदर जो बीज होते हैं वह निकाल देने आपने और इसको अच्छे से कद्दुकस कर लेना जैसे मैंने कर लिया है फिर क्या करना हमने इसका पान निकालना अछसे से पानी को निचाड़के अलगसे ब CFonz में आपने सको रख लीना मतल पानी पूरा निकाल देना कि रहे ना तो अबब मैने एक लोकी लिए थी मैं उसकी हसाब से बेसं बना रहिया हुँ उसके हथा आप खुद ये कर सकते और जो घर पर आप मसाले यूस करते हो हल्दी गरम मसाले जो भी है वह आपने थोड़ थोड़ इसमें आड कर देने और एक बात का ध्यान रखना मैं क्यों ब्यूरी बनाते में बनाते बनाते ना तो कई लगा हमें भी नहीं पता चलता तो मैंने अभी देखो नमक कर दिया आप क्या करना आप पुरा मिक्स कर ले ल और इनको अच्छे से आपने फ्राइ कर लिए नहीं ताकि अंदर तक पक जाएं कि वार कहो था हम ना ग्यास जादा रखते हैं और वो कच्छे रह जाते हैं और साथ में जो आपने ग्रेवी के लिए रहना है उन्हेरा आपने मैं लिया था लसून टमाटर और प्यास और एक स सकते हैं त्यार हो गिए और फिर जो मेरे कॉपते बनके हो गए थे तेयार मतलब ग्रेवी होगी थी त्यार और मैंने कॉपतों को डाल अभी आप देख सकते हो कितने मतलब अभी आपको ना स्पून से करके दिखाते हूं कितने सौफ्ट और अंदर तक पगई है मतलब अभी में नया जो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाएं